जैहिंद एवरिवन सो वेलकम बैक तो वेकनिंग ग्लासिज आई होप यॉप यॉल आर फाइन सो जम्मु कश्मीर का पॉर्शन हम डिस्कस कर रहे थे पहले जम्मु कश्मीर में हमने ट्यूरिस्ट डेस्टिनेशन को विद्धा हल्प पी वाइक्यू कवर करा सेकिंड जम्मु कश्मीर के दो लेक्शे सारे इसके साथ आपका जीके इंडिया वाला पॉर्शन है उसके दो लेक्टिर सारे इसी तरह हमने फॉरेस्ट की कमेंट करते हैं सब कौन सा पेड कोर्स लेना यह वह साई क्लासी यूट्यूब पे अवेलेबल हैं आप इन लेक्चर का बैनिफिट उठा सकते हो ठीक है तो अगर आपने पहला जिग्राफी वाला लेक्चर नहीं देखा तो उसको भी सार-सार देख लेना इसके बाद ही कर रहा था आज को स्टार्ट करते हैं तो क्या कहता है पहले खुड ट्राइब करना क्रेशन को वाट इस टाइम पिरिट ऑफ चिले बच्चा इन जमू कश्मीर ठीक है चिले बच्चा जो है उसका टाइम पिरिट कितना है जमू कश्मीर में अब आप जैसा अगर आपना धि चिलाए बच्चा या चिले बच्चा की बात हो रही है ना कि चिले कलान की बात हो रही है तो पहले तो यह आपको पता होना चाहिए तीन चीज़ है एक होती है चिले बच्चा एक है चिले कलान एक है चिले खुर्द यह तीनों का डिफरेंस आपको पता होना चाहिए कश्म जो किसका नाम सुना हुआ है चिले कलांग एक पर्षियं यह पूछ लें इसका मतलब वोता है ृत को बना ऑट कहीं यह बच्यों कि बच्छा की बात नहीं चालिस दिन होते हैं और इसी को बोलते हम चिले कलान I hope this is clear to you चिले कलान क्या होता है यह हार्ष विंटर का पीरिड है मतलब इसमें बहुत ज्यादा थंड पड़ते हैं इसको बोलते हैं हार्ष विंटर पीरिड एक्जाइम में कोई पूछे चिले कलान तो आपको आना के बाद वाले 20 दिन पीरिड आता है उसको बोलते हैं चिले बच्चा नहीं यह एक चिले खुर्ड है याद कर लेना चिले खुर्ड कौन सा पिरिड है मतलब जो चिले क्लान के बाद आता है चिले कलांग खतम हो गया जैन इंडिंग में उसके बाद ला पीरिड पहले बीस होता है इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं स्माल कोड क्या बोलते हैं स्माल कोड क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं अब यह हो गया आपका जो फैब वाला पीरेड हो गया फैब के 20 दिन हो गए ठीक है उसके बाद उसके बाद माद फैब 20 के बाद जो लास्ट इसके बाद वाले 10 कम हो चुकी हो इसको बलते हैं और भी एंटर हमने तीन पिरड मेंWow कि consequence सिजन को डिवाइड करते हैं चालीश दिनों का पिरिड है स्टार्ट होता है बार बार सुन लो स्टार्ट होता है 21 दिसंबर से तो चालीश दिन लगा लो 29-30 जयान तक चलेगा उसके बाद जो नेक्स 20 दिन आएंगे तो ठंड कम हो जाएगा उसको बोलेंगे चिले खोर ठीक चिले बच्चा का टाइम पिरिड कितना है तो चिले बच्चा का पूछता है अगर आपने पहले लेक्चर नहीं देखा तो प्रॉब्लम आएगे अगर देखा तो मैंने बहुत अच्छी से पढ़ाया हुआ है उनके मन्त भी बताया तो कौन से मां जैसे सोंत है जैसे वहार लेक्चर जम्मो कश्मीर की जिग्रॉफिका साथ साथ कवर कर लेना देखो यह लेक्चर आपके लिए बहुत बैनिफिशल है यह आपको इसकी रेलिवेंस नहीं बता सकता आपको एक्जाम में जाके पता चलेगा तो डोंट मिस ठीक है नेक्स्ट कुश्मीर के सारे नैशन याद करवाया थे वाइलाइफ सेंटी कहां पर है याद करवाया तो यह बहुत बार इग्जाम में आया इसको छोड़के ध्यांट से सुना इसको छोड़के जो है वह एक और चीज़ पूछती है चिसको हम कंजर्व करने के तोर पर यूज करते हैं और वेट लेंड क्या हो इसी तरह और खौनमो यह भी पूछा गया अगर पेपर दियो होंगे तो आपको पता होगा अज और खौनमो के बारे में भी पूछा गया हुआ है वह कहां पर है तो बेसिकली वेट लेंड रिजर्व और रिजर्व तो हमारे लिए सारे इंपॉर्टन है थोड़े इंपॉ पूरा टाउन जो है जहां पर बासमती राइस भी होते हैं तो वहां पर है क्या गराना वेट लेंड रिजर्व हमें नहीं समझाब यहां पर डाल दिया है यह ना मतलब यह फोल के ना अच्छे से कर लेना अभी यह पीडिए टैलीघ्रम में शेर करवा दूंगा इस पीडि पाई थी देखो ना अनंतराग में बताई थी ना और राज प्रायन है जिसका दूसरा नाम दक्षम है बारा मुला में गुलमर्ग है लिंबर है लच्ची पूरा है यह सारी मैंने आपको याद कर यह सभी इंपोर्टन है तराल कहां पर पुलवामा में एक भी मत छोड़ना आपको नैशनल पार्क यहां से देखने है कौँसा कहां पर है वायलाइप सचीज देखने है उसके बाद दो चीज़ें आ जाती है Ying तो वैट्लेंड इंपोर्टन है यह आपको देखना जैसे आपको रामसर साइट किया था आप तो यह पुरानी रामसर साइट में आते हैं तो हाइगम कहां पर है बारा मुला में ठीक है उस तरह मिरकुंड कहां पर इनको इस तरह से याद कर लो चतला मन्यबुग करंचू फ्रेशकोरी एक बार देखे जाना ही इनको देखके जाना कोण सा कहां पर सर सर्केंड इतने इंप्वर्टेंट नहीं है इग्जाइम के लिए यह आप सोचते हो अजस्ट भी पूछ लिए एक बाद ने खौनमो भी पूछ लिए तो कुछ भी पूछ सकता है अच्छा बल देख लो अनंतनाग में है यह तो देखी जाना जो आपने नाशनल पार्क वाई लाइव संची तो करने ही करने उसके बाद आपने सबसे पहले पूछा हुआ है तो यह आपको साथ-साथ कवर कर दूगा बाकी आपका काम है रटने का इसको रट लेना क्योंकि इसमें मैं आपकी इतनी हल्प कर सकता हूं ठीक है यह आपके लिए निकाल दिए आप देखो नैशनल पार्क में किस्तवार कहां पर है किस्तवार में है उसका कर रहे संची सारी याद कर दो तक बाते तक पूस्टी नहीं पूसे कहा पर है तक बहुत अब भी आपको दिक्कत है तो यह ओफिशल है यह मैं आपको बता देता हूं नंद अब यहां पर भी में इक आप सब्सक्राइब में संग्राल असा चक भी यहां पर तो बाकि नंगा कहां पर है सांबा मैं यह देख लेना अब इसके ऊपर से नजर मार लेना जैसे सुध महादेव तो एक ट्यूरिस डेस्टिनेशन में भी आता है वह उदमपूर में ज्वाहाइ टनल जो है वह रामबन में ठेंड कहां पर है तो बाहू कहां पर है जम्मु में एक बार यह भी थोड़ा थोड़ा आप इसका आइडिया ले लोगे ऑल्दो कंजर्वेशन इस से भी इंपॉर्टेंट आपके वेट लेंड इस होते हैं ठीक है पेडियेव शेर हो जाएगी उसमें यह कुशन आप इसली कवर कर तो हमें यह समझ आ गया कि गिराना वेट लेंड हमारा कहां तो कौन सा लेक है जमो कश्मीर का जिसका ओरिजन किसके साथ है महाबारता किसा यह मैंने आपको होमवक भी दिया था सुरिंसर मानसबा लेक जिसको डीपेस लेक बोलते है वुलर लेक लाजर फ्रेश्वाटर लेक उफ इंडिया डल लेक जो है ज्वेल इन दक्राउन आप क्या के कर नहीं क्या लेक जमो कश्मीर का महाबारता किसा इसूरिंसर किसे लेक तो जुरूर देख लेना उसमें सारा लेक्स इंडिया के मैप्स कवर करवा हैं तो यह लेक्स पीछे वाली वीडियो पर भी मैंने बताया था जमू किश्मीर की जिग्राफिक की उसको देखोगे तो बार-बार एक ही चीज रपीट टैलीकास मारने की आदत नहीं है इसमें क्या ह थिस्ट्रिक निकली है हमें यह चीज बताने है रियाध्यची निकली है निकली है यह बुढगाम निकली है ठीक है और बुटगाम तो यह आपके पास तीन आप्शन बचे देखो अब ना सबसे पहले आप मेरे साथ एक पांच मिनट आप मुझे दोगे जिसमें आपको बताऊंगा कि दो बारी में डिस्ट्रिक्स बनेगे ज्यादा तर डिस्ट्रिक्स आफ डाउट दो बारी में एक तो 1979 और वो डोड़ा से निकली हुई है इतना आपको याद होना चाहिए यह 2007-08 में हुई तो यह तो हमें कवर हो गया बट क्या हर बार यही पूछाएगा नहीं वह कुछ भी पूछ सकता है कि बुढ़गाम कौन सी डिस्ट्रिक्स से निकली है वह कुपवारा पूछ सकता है तो आ 1979 और 80 के टाइम ठीक है कि मतलब एक डिस्ट्रिक में से दो तिन दिस्ट्रिक निकली और दूसरी बार यह चीज सबसे मेजर हुई थी 2006 में तो बहुत ज्यादा डिस्ट्रिक्स नहीं बनी थी पुरानी डिस्ट्रिक्स से काफड आउट हुई थी पहले हम 1979 और 80 के टाइम की सबसे पहली बात यहां पर निकली थी पुल्वामा कहां से निकली थी अनंतनाग से पुल्वामा कहां से निकली थी अनंतनाग से कब निकली थी 1979-80 के टाइम है ठीक है उसके बाद भुडगाम कहां से निकली थी सिर्नगर से बुडगाम कहां से निकली थी सिर्नगर से पुल अनंतनाग से बुढगाम निकली सिर्णगर से समझ आ गया अब 2006 में तो बहुत निकलती है देखो याद करो यार दोड़ा में से दोड़ा की स्राउंडिंग दोड़ा में से निकली रामबन एक निकली रामबन और दूसरी निकली किस तवार यही तो कुछन था आपका किस इसका अंसर यह तो यह क्वापिस तो नहीं पूछेगा फूष्व भी लेगा तो एक उसके स्राउंडिंग पता चल जाती है यहां पर हमें यह तीम पता चल लगी है तो यह सारे देख लेते हैं तो डोड़ा से अगर रामबन निकला है अगर किस तो आइन कोशन पूछ सकत जैसे जम्मू से भी इसका कुछ एरिया निकाला और कठुवा का एरिया भी निकाल के सांबा डिस्टिक बने इसलिए आपको पता सांबा वली छोटी सी डिस्टिक है ठीक है उसके बाद रियासी डिस्टिक जो है वह कहां से निकली थी उदमपूर से रियासी डिस्टिक कहां स साथ आर्ट की बात करो मैं यहां तो नाइंटिन सम्टेटी कंप्लीट हो गया तो गांदरबल भी कहां से निकलिया हमारी गांदरबल भी निकलिया कहां से सिर्नगर से निकलिया उसका कुलगाम हमारा निकला था अनंतनाग से कुलगाम कहां से निकला था अनंतनाग से पैन नो वापिस करवा देते पावले 1979-80 निकला सि नगा से बुढ़ाम निकला मेरे साथ बोलो सिह नगासे बुढ़ाम निकला और में सबसे इंप्रूटन है डोड़ा से रामबनों किस्ट्वार निकल गए सांबानिकला जम्मोर कठुवा से आप सब तरह से याद करने कुछ इंपॉर्टन बता देते हूं जो आप याद कर सकते हुए है याद कर जैसे इस और यहीं से याद कर लो पोलृमाm और निकला है इस क्मेश से याद कर लो पली स्टेशन से इसके लिया पիए से हमारा निकला放 हाट है और कुल है और हमारा निकला है और किस्टवार करते हैं बहुत की तो रहते हैं लोग सिर्नगर स्राउंडिंग मुद्ग में पड़ एक पूर उण गाम निकल गया था 1979 और 80 के टाइम में और गांदरबर निकला हमारा 2006 और सबसे इंपॉर्टन आपको याद रखना है बांडी पूरा कहां से याद कर लो ना बांडी पूरा कहां से निकला है यह मेरा डिवाइस करवाने का तरीका था इसके बाद आपको खुदी रखना सब्सक्राइब ने पूछांद बेंगे सब्सक्राइब एक उन्यूस में पर घ्र्द आर सबस्क्राइब अब हैनल सब्सक्राहिए ने सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें तो पता चले आपकी रिवीजन भी अच्छी हो रही है कि नहीं और मॉक टेस्ट के लिए जो आपको आने वाले विदिन ट्री डेस में आपको कर दूंगा चाहिए वो जूनिय एसिस्टेंट वाले आपका मॉक टेस्ट पहले आएगा उसके बाद हम फॉर पूछा भी जाये का कहाँ कर तो यात्र को जाने के लिए यहां से आपा मंळा मर्गा वाला पालतलंव आहेप है और चाहि yay ला मलतल के मेंगा है और और दोनु एरिया तो डिस्टेंस जाद है उसमें डिशेंस जा सकते इसके सब्सक्राइब है ऑगन आ यहां पर स्लोब हाइए मतलब कहने का मतलब हारी इस सब्सक्राइब में को आपने सब्सक्राइब में कहां पर है आपको आना चाहिए नंतनाग डिस्टिक अंतनाग डिस्टिक तो यह को यहां तक नहीं होने चाहिए आपको ठीक है I hope this is clear to you अब अमना यातर समझ आ गया बेस्केम सरी आप्शन से चार ये भी बता दो कहां कहां ठीक है पंपोर को क्या बोलते थे पंपोर को क्या बोलते थे ठीक है पंपोर के बारे में आपको पहले भी बताया हुआ पंपोर पुल्वामा में है कह सैफ्राउन टाउन ऑफ कश्मीर क्या बोलते हैं सैफ्राउन टाउन ऑफ कश्मीर क्या बोलते हैं सैफ्राउन टाउन ऑफ कश्मीर ठीक है उसके बाद सोना मर कहां पर है गांदरबल में बता दिया गुलमर कहां पर है यह भी बताया आपको बहुत बार बताया गुलमर कहां पार है बारा मुला में और दूध्पत्री कहां पर है दूध्पत्री हमारा बुड़ गां में दूध्पत्री कहां पर है दूध्पत्री कहां पर है ठीक है यहां पर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं ठेकर नेक्स कोश्ण मुव करें I hope this question is clear to you moving towards next question इंडिया में नहीं होती है रिवर सो लेक्स ऑफ इंडिया पे लेक्ट्र आये हों है इंडिया से बाहर कौन-कौन से निकलती थी तो इंडिस निकलती इंडस यहीं से से नीचे से निप्रीवर से निकलती है यहीं पूझा तो कौन सब्सक्ये इंडिया यह निकलती है यहां जो और आदे कि निकलती है तिब्द से हमार्चल प्रदेश से निकलत Cat और इसको मिलती है आप सब्सक्राइब कहां से निकलती है जमू किश्मीर में तो यह साधे आपको पता है आपको नहीं करूंगी बहुत इन डेफ्ट आपको रिवर्स लेक्स पढ़ा हुआ है और देख सकते हो हर बार क्वेशन आते हैं तो कितना इंपॉर्टन आपके लिए ठीक है मुविंग तो इन करेंट का कोश्चन है बट इइंपॉर्टन लगा मुझे अल्दो करेंट कहां रिपीट होता है बट करेंट का कोश्चन है मुझे लगता एक्जाया में पूछा जा सकते तो आपके लिए इंकल्यूड कर दें यहां पर पूछ रहा है इस वाप्ट सब्सक्राइब Ox. डी इस का पर नाम है और बट या नाम है औम पूरा है औम पूरा फ़िये पूइंट यादlicher तो यह पूछा गया है पहले इसलिए हमने इसको साथ-साथ कवर कर लिया कितने कोशन होगे 22 तक हो गया हमारे कवर जुक्राफिक के कोशन और इसके साथ हमने पता नहीं कितने कोशन कवर कर लिए सिर्नगर के बैंक पर लोकेटिड तो कौन सी रिवर की बैंक में लोकेटिड है लिडर भी जेलम की ट्रिब्यूटरी है ठीक है तो आल्दो मैंने पढ़ाया वापिस बता जैता हूं यहां पर क्योंकि जेलं की ट्रिब्यूटरे जो हैं बहुत बार एक्जाम में पूछी गई है बहुत बार हर एक एक ट्रिब्यूटरी आती आ ती है दिके थेलिए उसके बात और कौना सी पर्शेंड निदर पूछ रहा न हरवान खिका इतनी बार बोल दिया मुझे याद हो फोड़ी थेक विछ भी पूछता है बहुत बार पूछता है इन भी पूछा है सिंद्ध भी हर्वान भी और मदुमतिय सारी पूछे उसको चोड़ के संदराम और सुखनाग भी है यह इतना पूछा नहीं है बाकिस आए तो बहुत बार पूछे सबसे इंपॉर्टन गंगा जिसका नाम है नीलम रिवर सिंद्ध एरिन मदुमति पहरू विश्व रंबियारा दूद्ध गंगा उसके पास संदराम और सुखनाग जो हैं यह सारी किसकी हैं यह क्रेशन था कि सिर्नगर किस रिवर के बैंक में रोकेटी यह तो मैंने आपको बता दिया यह वो कौन सी रिवर के बैंक में अभी वीडियो पॉज करोगे और कमेंट सेक्षिन में अंशर दोगे अगर आपको नहीं आता गुगल सर्च करोगे बट इसका झुक निकाल ओगे क्योंकि अगर अगली बार यहाग तो मुझे ब्लेम आप नहीं करोगे सबी य के मस्ती में मज़े से वीडियो देखोगे ना तो पेपर भी मस्ती में मज़े से खराब हो जाएगा ठीक है मेरे वर्स थोड़े तफ जुरूर लगते होंगे आपको आपके फेवर में होंगे यह आपको पेपर में रियलाइज होगा ठीक है इसलिए अच्छे से पढ़ा करो है तो आपको बैठ के पढ़ाने वाला है वह भी कुरसी टेबल पर बैठ के ची पढ़नाँ है अगर पोछतन करते को सुलाई हनी पूछ पूछ सकता है कि उसको जी कम मिला है बडरवा को मिलें रांबन वालो बोलो कमेंट सेक्षन में में शुलाई हनी रामबन का है तो रामबन के सुलाई हनी को जी आई टाइग जिग्राफिकल इंडिकेशन टाइग मिला है यह पॉइंट आपको याद रखने क्या इससे काम बन जाएगा नहीं इससे हमें एक थीम मिली के रीसेंट जी आई टाइग में कोशन पूछे जाते हैं तो भाई हम सारे रीसेंट ज पश्मिना ने ऑफ्रोड्यक्ट्स मिला जच टाइग वुलन प्रोडक्सा और प्लस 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 निसथे पेंटिंग म nationalism करते हैं कथुए से यह पॉइंट आपको और यह लिखें आपने उसके बाद कितनी बार बताया है चिक्री वुड क्रॉफ्ट को भी टैग मिला कि लैंड आफ किंग्स राजयोरी ठीक है ये भी देखते चलो ठीक है नेक्स्ट बदर्वा के राजमा यह तो आपको पता चलिए होगा जब नाम पढ़ गया बदर्वा राजमा तो हम कहां की बात करें सर हम बदर्वा राजमा मे में टेस्टी होते हैं तो इनको भी टैग मिलाए कौन सी डिस्ट के हैं दोटा डिस्ट के वना माई फ्रेंड बिलॉंग टु बदरवा और उसने राजमा भी दिये तो बदरवा का एक अचार भी बहुत फेमस है अभी आपके मुह में पानी आ रहा होगा पता नहीं से वह सर्क से कहां से कहां से अनतना इसको बी टैट कलाडी उदंपूर की कलारी को भी टैज्बन वालो बोलो सुलाई हनी के साथ एक और चीज को जी आई टाइग मिला किसको अनार धाना को भी जी आई टाइग में तो रामबन के दो याद कर लो अनार धाना और सुलाई हनी मुश्क पुर्जी राइस अनन्तना कलारी उदंपूर की वह मचार बदरभा के राजमा दोड़ा में चिक्री जोरी में बसोली परश्मिना वुलन प्रोडेक्ट और वसोली पेंटिंग कट हुआ सर हमें सारे क्लियर होगे ठीक है क्या इतने में काम बनेगा नहीं अभी कुर्शन का अंसर दोगे उसके बाद काम आपका कंप्लीट होगा सैफ्रॉन को जी आई टाइग मिला है सर मिला है आपने मुझे वह डॉकुमेंट नंबर बताना है जिसके तहर मिला यह भी मैंने हजार बर बताया हुआ है वह डॉकुमेंट नंबर आप मुझे कमेंट सेक्शन बताओगे यह जे कैसे नेक्स कोश्चन कोश्चन 25 कहता है देशा वैली एंड बलेसा वाटरफॉल और एस डि नहीं पता चलता है जो है बढ़क में किस्टिक में हैं किसतवार के अनतना के सर अब बलेसा वाटरफॉल डोडा से बिलॉंग करते हैं तो इसका आंसर दो डोगा में क्या-क्या है यह आपको याद रखना है यह बहुत बार पूँच्छे यह कस बहुते पहले तो सबसे पह में रख ले ना कि पुझा पूशा जा सकता है फुरी का पर है डिस्ट्रिक्स बोला में ठीक है आप मुझे कौश्ण का अंसर दोगे एक उपर्टन कोश्ण है बहुत इंपॉर्टन कोश्ण है एक ऐसा टर्नल है जो connect करता है डोड़ा को कथुआ यह जो मैं कोशन देख रहा हूँ ना यह comment section में देखुँँगा अभी वे कोशन रहा है अपनी कंसेंटरेशन बिल्कुल भी खराब मत करना डैस प्रोजेक्ट बिल्ट अधा कॉस्ट प्रोजेक्ट बना अंडर नैशनल रिवर कंजर्विशन प्लान में एक सो नब्य करोड का थे समय देविपार प्रोजेक्ट इमार प्रोजेक्ट ठीक है तो कौन सा में यह तो देख鍋ए ना औ Papa को बाहर करेंगे सिवेर ट्रीटमेंट लगाएंगे पलूशन को कम करेंगे और वहां की वाटर क्योंटिक को इंप्रूव करेंगे यह सारा इसमें आ जाता है रिवर कंजरवेशन की बाहत तो अब देविका रिवर के बारे में आपको पता होना चाहिए देविका रिवर उदंपूर में फ्लो मानतलाई भी क्या है यह सो क्रोड का प्रोजेक्ट इसमें क्या है इंटरनाशनल योगा सेंटर तो मान्तलाई क्या है उदंपूर में इंटरनाशनल योगा और वेलनस सेंटर का बनाया जा रहात तो यह आप याद कर सकते हो इमार ग्रूप एक यूए-ई-बेस्ट कंपनी है रिए और सिर्नगर वह बना रही है मेगा वह त्यार हो पता है और यह यह और बना रहे है ठीक है तो इमार गूप ही सिर्णगर में मेगा बॉल बना रिए चिनपूरा एरिया में तो जो निकूमुट इन कश्मीर तो जम्मू कश्मीर में निकूमुट जो है वो किस क्रॉप को बोला जाता है सफरोन को पियर या अप्रिकोर्ट देखो यह थीम बहुत इंपॉर्टन है इससे पहले भी यह जो आप्शन ही है ना आपके वही जेके सब्सक्राइब ने पूछा था कि ब्यूरो हार्डी जो है वह किसकी वराइटी है जो किसकी वराइटी है फ्रूट की जो जम्मु कश्मीर में ग्रोन होती है यह दो कुछे हुए और मैं एक चीज़ बता हूं वह हो जम्मु कश्मीर में किसको रैफर किया जाता है ऑप्शन ए इस दा पर ताला लगाए जाए पांच करोड आप जी चुके हो सोया भी इनको बेसिकली निकुमूठ बोला जाता है जम्मु कश्मीर ठीक है क्या यहां तक कंप्लीट हो गया नहीं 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 देको मैंने है क्या है प्यर हाडी जो है एक फ्रूट की वराइटी है जो जम्मु कश्मीर में क्ल ठीक है तो यह क्या है पियर और को और हलमान जिसे कहते हैं वह किस की वराइटी है किस रूट की वराइटी तो अप्रिकॉर्ट को बोलते हैं यह आप याद कर लोगे देखो इसी तरह वराइटी का पूछा जाता है यार मैंने अपने लास्ट लेक्ट में बताया था यह आपको याद रखना है कौन सी कश्मीरी गॉल्डन काज़ी तो ख्रोड थे काजी आपड़ थोड़ी तो काजी नॉट पहुरायटी नॉट इसका वज्जिद रखाई यह तीनों ही श्रक फूर्डन की कह सकते में वाल निट की यु結श निए जाता यह फो लो अट फायई इधान तो एक फैस्टी वराइड है एक करना है यह वालनेट की विराइट है जैसे इस बार किश्मीरी एपल आ गया तो अगली बार वह भी आ सकते हैं मुविंग तुए स्टेट में रिगार्डिंग डल लेक अब यह भी है वह आजकल आ रहा है ऑनली वन बोथ वन इन टू पगएरा तो इसमें से कौन सी स्टेटमें करेक्ट है डल लेक मेटरू इंपेक्ट कब पढ़ा है हमने ऐसा तो हमने सिह लोनार लेक महाराश्च्रा गिरने के विए से क्रेटर लेक बना अब अधा नहीं पर लेकिस वन इंडियन वैट लेट डेजिनेट हैं तो पहले यह तो हमने ऑलड़ी सर्ण है बट वहां पर कहीं हमने इसका नाम सुना था क्या बोलते हैं डल लेका तो ऐसा नाम हमने नहीं पढ़ा हुआ तो यह नहीं है बताया है वह सारे ठीक है बराक वैली अश्म में नहीं है यह बाकी तीन भी पढ़ाया ना कहां पर बदरवा में उसका गुरेज वैली अगर बात करों कहां पर है बांडीपूरा में याद कर लेना इंपॉटन टूरेस प्रेस है तो आता है बैताव वैली कहां पर यह भी पू क्यांत यार पहल wow जो है अननतनाग में है पहल आनतनाग से कौन से डिस्टिक कार्फट हुई तो अनतनाग से पुलवामा कार्ड आउट हुए ती कौन सी निकली ठीक है यह याद होना चाहिए आपको नेम चैन्म बार बार रिवाइस कर वाद्या इस आपको पसंद आया लेक्चर तो आ रहें बट आप कितनी कॉंटिनुटी से इन लेक्चर को देखते हो उसके बेसिस में मेरी भी मोटिवेशन रहती और मेरा भी पढ़ाने कर रहता है तो अगर आप अच्छे से सिंसेर्टी से लेक्चर देख रिस्पॉंस व्यारा करोगे कमेंट सेक्षन में तो स्टार्ट होने जाए आप बताओ बागी क्वेशन आज मतलब प्रो लेवल एक्जाम लेवल क्वेशन डालूंगा वहां पर और आपको पता चलेगा और मैं यूट्यूब में ठीक है तो इस तरह से आपका हम मौक टेस्ट भी कर दें क्योंग आप टाइम है इसके बाद एक बाद किसी ने कहा था एक बाद में दो मिन ले लूँगा आपके अच्छी चीज़े सिखाऊंगा ठीक है यह नहीं सोचने टाइम वेस्ट है एक बाद में को किसी ने पूछा था आपके पास दो चाईस है फर्स चाईस डैट देजन मतलब स्किल्स में बहुत अच्छा ह नहीं और दूसरा एक एवरेज परसन है अब किसको चूज करोगा आपने फीड में उसको लेना है मतलब उसको स्ट्रिक्टर को सेलेक्ट करना है उन्हें परसन विदा और कॉन्फिडेंस कि लिए तो भी चल जाएगा पर कॉन्फिडेंस होना चाहिए इक्जाम में जाने से पर शेर करते हैं दिस्क्रिप्शन में लिंक है उसके बाद प्लेलिस में जाओ या साइर लेक्टर पड़े हुए सब भी प्लेलिस बने हैं जूनियर सिस्टेम पर टवारी फॉरेस्टर की बना देंगा आप इन लेक्टर को देखो डैट विल बैरी वेनिफिशल टू यू लेक्टर शेड़ टोड़े कि लिए इन लेक्टर टूदे लेक्टर बना आप शेड़े कि वेरेस्टर आप शेड़े।